नमस्कार, न्यूज़ बाइस्कोप देख रहे हैं आप। Jharkhand में स्वास्थ्य व्यवस्था का हाल वैसे ही बदहाल है और वैसे ही स्वास्थ्य मंत्री पर भी कई आरोप लगे लगे रहते हैं, लेकिन अभी अभी हम पलामू के जमुने में हैं और यहाँ पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में ताला लगा हुआ है। कितने दिनों से अस्पताल बंद है?
हम तो भाई यहाँ आते हैं, अभी छुट्टी में हैं दस दस दिन बारह दिन से। देखते हैं कभी बारह बजे आते हैं कभी ग्यारह बजे तो हम तो बंद देखते हैं।
किसी तरीके का इलाज का ज़रूरत हुआ कहाँ जाता है आदमी?
डाल्टनगंज जाते हैं।
यहाँ का आदमी डाल्टनगंज जाता है। क्या जरा दूरी बताइएगा, यहाँ से डाल्टनगंज की दूरी कितनी है?
आठ किलोमीटर।
यहाँ से डाल्टनगंज की दूरी आठ किलोमीटर है। सदर अस्पताल पहुँचते पहुँचते दस किलोमीटर आप उसकी दूरी मान सकते हैं। ऐसे स्थिति में अगर जो प्राथमिक उपचार है अगर वो नहीं मिलेगा मरीज को तो आप समझ सकते हैं कि क्या स्थिति हो सकती है, क्या स्थिति उत्पन्न हो सकती है। हमारे साथ हॉस्पिटल के स्टाफ हैं, क्या करते हैं आप?
हमारा नाइट गार्ड हमारा रात्रि ड्यूटी है।
क्या नाम है आपका?
प्रभात शंकर ठाकुर।
क्या बोल रहे हो कि हॉस्पिटल बंद रहता है?
अब तो वो जाने दिन में मेरा तो रात ड्यूटी है तो हम कैसे बता सकते हैं। दिन का ड्यूटी मेरा नहीं ना है।
अच्छा, अस्पताल खुलता है कि नहीं?
अस्पताल तो डेली हम देख रहे हैं खुल रहा है।
कब खुलता है?
नौ बजे से एक बजे तक कंटिन्यू खुलता है।
अच्छा, नौ से एक का है खुलता है। अस्पताल का भी कोई समय सीमा होता है क्या खुलने का?
इसका खोलने का तो जो मान लें कि नियम रूल और कानून तो ऊपर के पदाधिकारी ही बता सकते हैं कि नौ बजे से एक बजे तक ही क्यों व्यवस्था दिया गया है।
अच्छा। अच्छा,
अब आप कह रहे हैं ट्वेंटी फोर आवर, अब किन कारणों से ट्वेंटी फोर आवर नहीं खुलता है इसका तो जवाब ऊपर के पदाधिकारी ही दे सकते हैं।
आपको क्यों नहीं मालूम है?
हमें हमें क्या, हम तो फोर्थ ग्रेड के आदमी हैं, हम रात्रि प्रहरी हैं, हम अपनी सीमा में रहेंगे कि बड़े लोगों के बात हम क्यों करेंगे,
नहीं स्वा मैंने नहीं नहीं प्रो फोर्थ ग्रेड की बात नहीं, आप पहले बात सुनिए, बात सुनिए, बात सुनिए। नहीं नहीं, आप आपसे नहीं नहीं, बड़े लोगों की बात नहीं है।
हम अपनी सीमा में ना बात करेंगे।
स्वास्थ्य ऐसा मुद्दा है जिस हर किसी को ज़रूरत है, ठीक है? प्राथमिक उपचार की हर किसी को ज़रूरत है।
सबको ज़रूरत है।
तो ये आपको क्यों नहीं मालूम है कि ये 24 घंटा क्यों नहीं खुलता या 12 घंटा ही क्यों नहीं खुलता, सिर्फ चार घंटे क्यों खुलता है?
अभी ये सरकारी प्रक्रिया है ना, ये सरकारी प्रक्रिया है कि दिन चौबीस घंटा खुलेगा कि दो घंटा खुलेगा, इसकी जवाबदेही सरकारी विभाग को है, स्वास्थ्य विभाग को है।
अच्छा। अच्छा, ठीक है।
अब हम फोर्थ ग्रेड हैं, हम रात्रि प्रहरी का काम करते हैं तो हम अपनी सीमा में रहते हैं।
हम्म हम्म
अब क्यों नहीं खुलता है, क्या होता है, दवा मिलता है कि नहीं मिलता है, ये तो आम जनता न जवाब देगा।
तो आम तो जनता जवाब दे रही है। आप प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं होती। वो सामने वो व्यक्ति जो है वो बोल रहा है कि ये अस्पताल खुलता ही नहीं है और ग्यारह बजे की बात कर रहा है वो, और आप बोल रहे हैं कि नौ से एक खुलता है अस्पताल।
नहीं तो वो ठीक ठीक है,
नहीं नहीं, आप बचाव कर रहे हैं आप।
नहीं बचाव नहीं कर रहे हैं, हम जो देख रहे हैं, हम जो देख रहे हैं, मान लीजिए हमारी रात्रि ड्यूटी है लेकिन मेरा आवास बगल में है, हम सुबह मान लीजिए उठते हैं, सुबह हम तो हम खुद यहाँ से आठ बजे सेंटर को खोलते हैं, हैं सेंटर हम आठ बजे तक रहते हैं सुबह में।
हाँ, अच्छा, आप ही खोलते हैं अस्पताल? आप खोलते हैं? आप खोलते हैं कि नहीं ये बताइए।
नहीं हम नहीं खोलते हैं दिन में, मेरा काम हम देखते हैं कि बस नौ बजे यहाँ खुलता है, नौ बजे स्टाफ पहुँचता है,
तो फिर आप कैसे बोल रहे हैं? अच्छा, चूँकि आप गार्ड हैं तो आप आपको नौ बजे दिख जाता है।
आठ बजे तक मेरा है।
मरीज मिले हैं, वो आए हैं, दवाई लेने आए हैं। सबसे पहले समझते हैं क्या करना है आप यहाँ पे।
हम इसी गांव में रहते हैं। हमें खांसी हुआ है, सर्दी हुआ है, हल्का बुखार भी है।
हाँ। अच्छा।
हम सदर हॉस्पिटल न जा कर के अपने गांव को हॉस्पिटल में आए हैं और यहाँ हम तीन दिन से आ रहे हैं और ये बंद पा रहे हैं और घूर के चल जा रहे हैं।
अच्छा। हम्म। तीन दिनों से बंद है ये अस्पताल?
हाँ, हम जब भी आते हैं बंद रहता है।
कितने बजे आते हैं आप?
यह लगभग ये टाइम में आते हैं कि मैंने बारह एक बज रहा है, हम जा रहे हैं, होंगे सब आ गए होंगे स्टाफ, और यहाँ स्टाफ आते ही नहीं।
अच्छा। तो
ये तो बोल रहे हैं कि नौ बजे आते हैं और नौ बजे हम इधर से क्रॉस किए थे साढ़े नौ बजे, तो ये खोल रहे थे, ताला खोल रहे थे।
नहीं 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 नहीं। अच्छा।
अब डॉक्टर को नहीं थे, कुछ भी नहीं थे, तो हम घर चल गए। फिर उधर से अभी का नहीं आए तो देखो कोई कोई नहीं है।
तो ये अस्पताल तीन दिनों से खुला नहीं। आप कितने बजे, नौ दस बजे ग्यारह बजे आते थे? अस्पताल नहीं खुलता है।
हाँ आते हैं ना, हम तो दवा लेने आते हैं। आज भी आए कि चलो अभी का नहीं दवा मिल जाएगा, तो कहाँ कोई नज़र आ रहा है, कोई नज़र नहीं आ रहा है।
देखिए देखिए, ये समझने की कोशिश कीजिए, ये व्यक्ति आए हैं दवा लेने यहाँ पर और अस्पताल खुला नहीं है। तीन दिनों से ये आ रहे हैं व्यक्ति और तीन दिनों तक, तीन दिनों से इनको दवाई नहीं मिल रही है। खांसी और बुखार से ये पीड़ित है और इनको दवाई नहीं मिल रही है। वो जो है गार्ड हैं वो बोल रहे हैं कि अस्पताल खुलता है, नौ बजे खुलता है, एक बजे बंद होता है। आप कभी देखे अस्पताल को खुलते हुए?
हम तो तीन दिन से आ रहे हैं।
क्या नाम है आपका?
नवल किशोर।
ये इनका नाम है। आप इनको क्या बोलिएगा? आप एक व्यक्ति को आप पागल कह दिए, ये व्यक्ति क्या है? एक व्यक्ति को आप नशेड़ी कह दिए, ये व्यक्ति क्या है?
तीन दिन कब कब आए इनको पूछेगा।
आ, ये
ये टाइम में आते हैं,
नहीं नहीं ठीक है, आप बोले, ये भी बोले कि एक व्यक्ति को पागल कह रहे थे आप। आप बताइए कि ये व्यक्ति आपको, हमको तो नहीं किसी भी तरीके से ये खराब दिख रहा है।
पागल काहे के लिए कहाँ बोल रहे हैं कि कोई आदमी के पागल काहे बोलेंगे आप?
नहीं नहीं, तो एक बार बताइए, अभी ये व्यक्ति पहुंचा है, अभी ना अस्पताल खुला है और ये व्यक्ति तीन दिनों से घूम के जा रहा है, आप यानी झूठ बोल रहे थे?
हम आपको बोले क्या कि नौ बजे से एक बजे होता है, कितने बजे आए हो?
आप ये बोल रहे हैं कितने बजे आए हैं बताइए?
ये टाइम हम आते हैं। कब बज रहा है? एक सवा एक डेढ़ बज
बारह एक।
कितना टाइम बज रहा है?
रहा होगा हार्डली।
आप बारह बजे भी आए हैं कभी?
हाँ आए हैं,
बारह बजे भी आए हैं?
कितना बज रहा है अभी?
अभी डेढ़ बजे, ठीक है मान लिए, बारह ये बोल रहे हैं बारह बजे।
हम क्या बोले कि एक नौ बजे से एक बजे है, एक बजे के बीच में है एक बजे के बाद है।
ये तीन दिन, सुनिए सुनिए सुनिए, आप एक बजे से पहले आए हैं, हाँ या ना?
रिपोर्ट आपको दिया जा रहा है नौ बजे
सामने
हम ये टाइम आते हैं, बारह बजे के बाद आते हैं।
से एक बजे तक।
बारह बजे के बाद आते हैं ना, तो बारह बजे के बाद ये टाइम में मतलब लगभग लगभग एक बजे आ जाते हैं, समझे?
हाँ, हमको ही मालूम है कि दो बजे के बाद ही हॉस्पिटल बंद हो जाता है, इसलिए हम दो बजे के पहले आते हैं। आज पहला बार मालूम हुआ कि एक बजे बंद होता है।
अच्छा,
इसके पहले हम जब भी आए हैं दो बजे के बाद बाद बंद होता है।
हाँ
सुन लीजिए,
हाँ। अच्छा, यहाँ पर कोई सूचना नहीं है किसी तरीके की।
बोल रहे हैं दो बजे के बाद बंद होता है, इनके बातों को गौर कीजिए।
न, गौर कर रहे हैं हम, आप आप मत बताइए, बचाव मत कीजिए, आप, हम बहुत देख के आए हैं दुनिया, समझे?
आप बहुत दूर से आए हैं तो हम क्या करें,
नहीं नहीं, हम, अच्छा एक बात बताइए, यहाँ पर कोई सूचना क्यों नहीं है? हमको कैसे पता चले, मुझे कैसे पता चलेगा कि यहाँ पर कोई, सुनिए सुनिए, यहाँ सुनिए, यहाँ सुनिए, चलिए ठीक है, यहाँ पर हमको कैसे पता चलेगा कि एक बजे बंद हो जाता है, बताइए हमको।
बचाव के पक्ष में नहीं है। आप इसको अच्छी बात आप
आप मीडिया को भ्रमित मत कीजिए, आप भरमाइए मत हम लोगों को, झूठी जानकारी मत दीजिए हमें।
आपको रिपोर्ट मिला है कि दो बजे तक खुला रहता है।
आप देख सकते हैं ये व्यक्ति आया है यहाँ पर, ये अस्पताल बंद है।
अरे यही व्यक्ति बोला कि दो बजे तक खुला रहता है, आज एक बजे हम सुन रहे हैं, यानी कभी कभी दो बजे तक भी खुलता है।
इन आपके, आपसे मैं कैसे जानूंगा, मैं कैसे जानूंगा कि ये अस्पताल, नहीं नहीं, आपकी बात से मैं कैसे जानूंगा, ये बताइए।
बोल रहे हैं तो उनके बात हमारे बात पर मत ध्यान दीजिए, आप इनके बात पर ध्यान दीजिए, हम कुछ नहीं है, हम कुछ अभी तक आम जनता है।
आप क्या हैं, आप क्या हैं? यहाँ कुछ नहीं है ना, आम जनता है ना? ये हम, मैं कैसे जानूंगा कि अस्पताल एक बजे बंद होता है?
हम कैसे बता सकते हैं?
नहीं बता सकते ना? ये अस्पताल भी नहीं बता सकता है। तो फिर आप मत बोलिए, आप मत बोलिए, ठीक है, आप मत बोलिए ना, मत बोलिए, बहस मत कीजिए हमसे।
बारह बजे बंद होता है, ये बोल रहा है।
आप नहीं बता सकते ना, ये अस्पताल मुझे बता रहा है ना, इसमें यहाँ पे सूचना बोर्ड लगा हुआ है किसी तरीके। मैं आपसे बात नहीं कर रहा हूँ, आपसे बचाव मत कीजिए, आपसे बात नहीं कर रहा हूँ मैं। आप देखिए कि यहाँ पर ना सूचना बोर्ड लगा हुआ है ना कुछ लगा हुआ है। कोई व्यक्ति सामने से आके बोलता है कि अस्पताल एक बजे बंद हो जाता है, मैं कैसे मान लूँ इसको, कैसे मान लूँ? साम, सामने एक व्यक्ति आया है जो बोल रहा है कि मैं आता था हमेशा, तीन दिनों से आ रहा हूं और एक दिन भी इनको दवाई नहीं मिली क्योंकि ये अस्पताल बंद था।
हाँ एक भी आदमी नहीं मिला है। जब भी आते हैं यहाँ ताला बंद मिलता है।
हाँ,
ये मेन गेट में ताला लॉक है तो फिर अंदर में आदमी के बातें नहीं है।
अच्छा,
वहाँ भी लॉक है, यहाँ भी लॉक है, हम घूर के चल जाते हैं। हम किसी से पूछे का, किसी से क्या पूछना है? कोई मिलेगा उससे ना हम बात करेंगे।
हाँ, बताने वाला भी कोई नहीं है।
तो वो बताने वाला भी कोई नहीं है, सूचना पत्र भी नहीं है जहाँ पढ़ के बता देंगे फलना तारीख के फलना डेट के ऐसे ऐसे खुलता है, ऐसे ऐसे बंद होता है, वो भी हम नहीं बता सकते हैं। हम केवल ताला लॉक देख करके घुस जाते हैं कि ताला लॉक है,
देखिए, देखिए, सूचना पत्र है नहीं।
कुछ है नहीं। हम कैसे जाने जो यहाँ इतना बजे खुलता है, इतना बजे बंद होता है। ये तो कह रहे हैं कि नौ बजे खुलता है, तो सूचना कहाँ है जो नौ बजे से लेके एक बजे तक हॉस्पिटल खुला रहेगा? ऐसा कोई सूचना ही नहीं है।
जी जी, ना सूचना पत्र है ना कोई जानकारी है, और लोग आते हैं वापस ऐसे मुड़ के चले जाते हैं क्योंकि उनको ये अस्पताल हमेशा बंद दिखता है। सर, हमने जो रिपोर्ट तैयार किया उसमें हमने ये पाया कि जो प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र था जमुने का वो बंद था। निर्धारित कोई समय नहीं है, ना खुलने का ना बंद होने का। बंद होने का है सर, लेकिन खुलने का और बहुत सीमित समय के लिए खुलता है सर, क्या कहेंगे?
वो प्रतिदिन आपके अनुसार सीमित समय के लिए खुल रहा है।
हम्म।
इस पर तो हम लोग पहले जांच करेंगे, एक समिति बनाएंगे, समिति जांच करके अपना रिपोर्ट देगी।
हम्म।
और इसमें खुलने का अगर ओपीडी चलता है तो नौ से तीन तो खुलना ही है उसको, प्लस इमरजेंसी भी सर्विसेज होना चाहिए। जमुने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र है तो वहाँ सर्विसेज मिलनी चाहिए।
हम्म।
अगर नहीं मिल पा रही है तो कारणों का पता किया जाएगा। वहाँ पर चिकित्सक हैं, स्टाफ हैं, कुछ स्टाफ हम लोग कोविड के लिए अपने पास बुलाए हुए हैं, लैब टेक्नीशियन वगैरह को।
हम्म।
इस पर एक समिति बना के जांच करवाते हैं। जांच कराने के बाद जो कुछ भी आएगा उसको देखा जाएगा। जो भी गलत कर रहे हैं या गलती जिन पर भी आरोप निर्धारित होगा उन पर कार्रवाई की जाएगी।
आप देख रहे थे न्यूज़ बाइस्कोप, मैं हूं सचिन आर्य और कैमरे के पीछे थे पंकज।